आज हम इस वीडियो पे projectile_motion टॉपिक के airforcenavyNda coast guard जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में फिजिक्स आती है तो projectile_motion के हम इस टॉपिक पे क्वेश्चन करेंगे जो आठ दस साल के ईयर में आ चुके हैं, प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, प्लस जो कॉन्सेप्ट आ चुके हैं उन कॉन्सेप्ट के ये क्वेश्चन हैं। और ये सीरीज ही प्रीवियस ईयर के लिए चलाई गई है। टॉपिक वाइज बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन है। तो हमारे आठ वीडियो प्रीवियस ईयर के हो चुके हैं और ये नौवां वीडियो है। तो यदि आप पहले नहीं देखे हैं तो जाके playlist airforce x group practice के नाम से बनी है, तो आप जाके पूरे वीडियो को सी कर लें। और चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे डेली प्रैक्टिस सेट लगाए जाते हैं airforcenavyNda coast guard के लिए। और जल्द ही यहाँ मैथ की क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो आप एक चीज़ थोड़ा सा समझिए के प्रयास करिए। और यहाँ पे सुबह पाँच बजे डेली सुबह जीके की airforcenavyNda की लाइव क्लास चलती है, तो यदि आप चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके बाद में पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है, पहला ही क्वेश्चन है और आपसे कॉन्सेप्ट आना चाहिए, तुक्का नहीं चलेगा कंपटीशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक गेंद है जिसकी गतिज ऊर्जा जो है ई है, ठीक है, और क्षैतिज के साथ पैंतालीस डिग्री पर फेंकी जाती है। तो उसकी उड़ान के दौरान, जब वो उड़ती थी उसके दौरान सर उच्च बिंदु पर गतिज ऊर्जा बताइए कितनी होगी। मतलब ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखें कि a body is projected with kinetic energy E at the angle of forty five degree to horizontal at the highest point during in its flight its kinetic energy. मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए जैसे कि, जैसे कि ये क्या है, यहाँ पास से मान लीजिए ये उसको प्रोजेक्ट किए आप, ठीक है, मान लीजिए एंगल कितना है फोर्टी फाइव, अरे भाई मान नहीं लीजिए फोर्टी फाइव गिवन है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे आपको क्या बताना है, काइनेटिक एनर्जी। तो क्या आपको, क्या आपको काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला पता है? काइनेटिक एनर्जी का जो फार्मूला होता है वो कितना होता है? काइनेटिक एनर्जी का formula E equal to E dash equal to E cos square theta. तो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू फोर्टी फाइव दिया है, तो E equal to cos square forty five, cos square forty five, तो E equal to E into forty five की वैल्यू वन अपॉन रूट टू, और रूट टू का स्क्वायर करोगे, रूट टू का स्क्वायर करोगे तो one upon two, one upon two मतलब E upon two. E upon two किस ऑप्शन में है, ई अपॉन टू किस ऑप्शन में है, ई अपॉन टू किस ऑप्शन में है, तो आप चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए ई अपॉन टू किस ऑप्शन, बी ऑप्शन इज बिल्कुल करेक्ट है। तो बताइए किसका किसका सही है। बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है और एयरफोर्स में पिछली ईयर आ भी चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट।
नेक्स्ट कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पेपर में आया है direct. Newton's first law of motion describe the following. अच्छा, जो न्यूटन का गति का प्रथम नियम है निम्नलिखित में किसको व्यक्त करता है? तो किसको व्यक्त करता है जल्द ही आप कमेंट बॉक्स में लाइव कमेंट में बता सकते हैं। तो जड़त्व मतलब inertia, first law of Newton inertia, first law of Newton inertia, याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि अच्छा, ए बॉडी ऑफ मास इतना है 40 gram is moving with constant velocity 2 centimetre per second on horizontal frictionless surface table, तो फोर्स ऑन टेबल, अच्छा फोर्स ऑन टेबल, ठीक है। 40 ग्राम द्रव्यमान का एक पिंड एक <clears throat> क्षैतिज घर्षण रहित, अच्छा घर्षण रहित का मतलब होता है जिसमें घर्षण नहीं होता है, हम्म, ठीक है, नियत वेग से, नियत वेग से 2 सेंटीमीटर से पर सेकंड से वेग कर रहा है, तो उस पर फोर्स बताना है, फोर्स बल बताना है कितना होगा। तो बल बराबर क्या होता है, mass into mass into acceleration, mass into होता है एक्सेलरेशन। तो देखो मास की वैल्यू कितने दिया है 40, एक्सेलरेशन की वैल्यू 2, मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा भाई, मल्टीप्लाई करोगे तो 80 आएगा। क्या 80 किस ऑप्शन में है, 80 किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों, बल बराबर द्रव्यमान इंटू द्रव्यमान इंटू त्वरण, ठीक है, और इसमें वैल्यू दोनों की दी है, दिया था, ठीक है, दोनों की वैल्यू दिया था, और इसी से आपका आंसर आता है, ठीक। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, ओ थोड़ा सा रुकिए रुकिए रुकिए, और हम लपेटे गए हैं। अच्छा यहाँ वेलोसिटी दिया, हम तो एक्सेलरेशन की वैल्यू रख दिए और गलत है, गलत कॉन्सेप्ट लगा बैठे। और ऐसे ही क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एनडीए का था, तो मैं ही तो सोच रहा था कि एनडीए क्वेश्चन में कुछ भी झमेला नहीं हुआ। अच्छा तो force equal to sir mass into acceleration, तो force into mass into velocity upon time हो जाएगा, ठीक ना। एफ इक्वल टू मास कितना दिया sir 40 into sir time, velocity sir कितना दिया है 2 सेकंड दिया है ना, ओ सेकंड का सेकंड, हम्म, टाइम पर सेकंड दिया है, वेलोसिटी पर सेकंड, और सीजीएस में भी आंसर दिया नहीं तो फिर 80 करेक्ट है, करेक्ट है, पहले ही हम स्टेप सही लगाए थे, ठीक है। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, आगे जब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में आप पहुंचेंगे तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में दिया है At the top of trajectory of the projectile the acceleration. अच्छा समझिएगा, सबसे ऊपर में शिखर में कितना त्वरण होगा, मतलब जैसे ये प्रोजेक्ट किए किसी ऑब्जेक्ट के इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे सबसे हॉरिजॉन्टल मतलब एच मैक्सिमम, एक्स एच अधिकतम जो होता है, एच अधिकतम में आपको जी की वैल्यू बताना है। इस पॉइंट में जी की वैल्यू, हिंदी मीडियम वालों को समझ में आ गया ना, इस पॉइंट पे जी की वैल्यू बताइए कितनी होगी, जी की वैल्यू इस पॉइंट पे। भाई प्रोजेक्टाइल मोशन आप सबसे पहले याद रखिए, प्रोजेक्टाइल मोशन में जी की वैल्यू होती है कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब चाहे वो टॉप में पूछे चाहे वो नीचे पूछे, कहीं भी पूछे, जी की वैल्यू जी ही रहेगी प्रोजेक्टाइल मोशन में। ये दिमाग में आप रख लीजिए क्योंकि जी की वैल्यू फिक्स है, नाइन पॉइंट इंटू टेन की power nine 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 point eight into metre per second, ठीक है। हम्म, इन मोशन ऑफ प्रोजेक्टाइल, अच्छा projectile motion, projectile motion freely under gravity तो इट्स, अच्छा जो प्रोजेक्टाइल है, प्रोजेक्टाइल है, ठीक है, तो उसमें जो है क्या कंजर्व रहता है ये पूछ रहा है। देखिए थोड़ी थोड़ा सा यहाँ पे करते हैं, नॉन ऑफ दीज अभी पता नहीं। एनर्जी और मोमेंटम, देखो एनर्जी और मोमेंटम कैसे कांस्टेंट हो सकते हैं ये समझिएगा। भाई इस तरह ऑब्जेक्ट गया, इस तरह ऑब्जेक्ट गया, तो देखो यहाँ जा रहा है, वेलोसिटी घट रही है, घट रही है, घट रही है, बढ़ गई, घट रही है, यहाँ तक घटेगी, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो, जब यहाँ पे वेलोसिटी जीरो फिर यहाँ इंक्रीज हो गई। समझ पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। दूसरी पेन का यूज करते हैं। देखिए यहाँ डिक्रीज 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 डिक्रीज, यहाँ पे जीरो हुई, ठीक है, फिर यहाँ से इंक्रीज हो गई, ठीक, डिक्रीज और इंक्रीज हो गई। तो एनर्जी कभी नहीं भाई, क्योंकि एनर्जी एम वी स्क्वायर, ठीक है, एनर्जी एम वी स्क्वायर होती है, तो यदि ये बढ़ती घटती जा रही तो एनर्जी बढ़े घटेगी, तो एनर्जी कांस्टेंट हो नहीं सकती। मोमेंटम भी, जब वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है तो मोमेंटम कोई चांस नहीं है, तो सी और डी बी कटा, A option total energy constant. Total energy का कांस्टेंट का मतलब होता है kinetic energy plus potential energy constant होगा। याद रखिएगा प्रोजेक्टाइल मोशन में दोनों एनर्जी कांस्टेंट होती हैं, टोटल एनर्जी कांस्टेंट होती है, ठीक है। इसके बाद में ध्यान रखिए, a projectile is fired with initial velocity u at some angle theta has range r. अच्छा, किसी, किसी बुलेट को जो फायर किए थे वो यू वेलोसिटी से स्टार्ट हुआ था, थीटा एंगल के साथ रेंज जिसकी आर थी, तो इट्स इनिशियल एनर्जी को डबल। अच्छा, अब उसके इनिशियल यू एनर्जी जब थी, यू वेलोसिटी थी तो रेंज आर थी, यू वेलोसिटी में रेंज आर थी। अब उस वेलोसिटी को डबल कर दिया जाए, मतलब इस वेलोसिटी को अब दो गुना कर दिया, तो सेम एंगल पे, एंगल सेम है, तो देन रेंज बताओ। अच्छा, इसको डबल कर दिया तो देखिए रेंज का formula R equal to U square sine two theta upon G होता है। हम्म, एंगल सेम है, है ना, और जी कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, मतलब R directly proportional to U square, है ना। ये तो इसको डबल कर रहे हैं, इसको डबल कर रहे हैं, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इसको डबल कर रहे हैं यू स्क्वायर को, तो स्क्वायर को डबल मतलब, उम, जब यहाँ पे दो रखोगे तो चार, मतलब सर ये चार गुना, चार गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन इंक्रीज डिक्रीज डबल वाले आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट आना चाहिए। क्या आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया? जो जो सेम दिया होता है, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, जो जो सेम दिया होता है उसको हटा देते हैं, जितना बचेगा उसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लगा देंगे, ठीक है। इसके बाद जो वैल्यू दी होगी उसको रख देंगे, जितना आएगा वही आंसर, ठीक। आगे बढ़िए, आगे का हमारा क्वेश्चन है कि आगे का हमारा क्वेश्चन है कि जो इनर्शिया है, इनर्शिया है, इनर्शिया है, इनर्शिया, इनर्शिया है जो इनर्शिया, ठीक है, वो property of body by virtue of which a body is, एक बॉडी है वो किसकी प्रॉपर्टी है, यही बताना चाहता है कि किसकी प्रॉपर्टी है, ठीक ना। जड़त्व किसका गुण होता है, ठीक ना, उसके कारण वस्तु, ठीक है, उसके कारण वस्तु क्या होती है भाई, अब तो उसके कारण change it state of rest, है ना, स्टेट स्टेट को चेंज करती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपको दिख रहा है क्या, स्टेट को चेंज करती है। भाई प्रो-, अ, इनर्शिया की आप डिफिनीशन बता सकते हैं। Inertia the property of body by virtue of it its its increase shape of size, ठीक है, इंक्रीज उसके शेप साइज को चेंज करती है, इंक्रीज या डिक्रीज करती है, ठीक है, उसी को इनर्शिया कहते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें एक बुलेट है जिसे सेम हाइट से ड्रॉप किया जाता है। Hindi medium plus English medium दोनों समझने का प्रयास करिए। एक बुलेट है, एक बुलेट है उसे सेम हाइट से छोड़ा गया और अदर बुलेट फायर्ड हॉरिजॉन्टल। अच्छा, एक बुलेट को यहाँ से छोड़ा गया और एक बुलेट को यहाँ से, यहाँ से क्या कर दिया, फायर किया गया, ठीक है। They will be hit the ground. अच्छा, hit the ground, hit the ground, hit the ground, कैसे हिट द ग्राउंड करेंगे भाई? एक साथ करेंगे, एक साथ करेंगे, एक साथ करेंगे, एक साथ। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? क्योंकि सर जो टी होता है, जो इनका टाइम पीरियड होता है, टाइम पीरियड होता है वो होता है under root two G H upon G, ठीक है, तो टी जो है मास पे डिपेंड ही नहीं करता, मास पे डिपेंड ही नहीं करता, मास पे डिपेंड ही नहीं करता, मतलब ये कि मास पे डिपेंड नहीं करता, वेलोसिटी में डिपेंड नहीं करता, ठीक है। ये उसका जो है ना मास पे करता ना वेलोसिटी में करता, इसीलिए जो टी है, जो टी है मास वेलोसिटी में नहीं करता, इसीलिए जो, जो, ए, बुलेट और, ए, नॉर्मल बुलेट होगी और फायर्ड बुलेट होगी वो सेम स्पीड से एक साथ, एक साथ, एक साथ जो है ग्राउंड को हिट करेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, आगे बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, प्रैक्टिकली चीज़ें क्वेश्चन, ये बहुत प्रैक्टिकली क्वेश्चन है। A bomb is drop from aeroplane moving horizontal at constant speed, ठीक है, when air resistance is taken into consider then bomb. समझिएगा, मान लीजिए ये एरोप्लेन है, ठीक है, इस साइड कांस्टेंट वेलोसिटी चल रही है। कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब ये होता है कि यदि दो वेलोसिटी स्टार्ट हुई होगी तो दो वेलोसिटी में चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी, ठीक है। कांस्टेंट वेलोसिटी से इस साइड जा रहा है। तो ये बताइए, आप इमेजिन करिए, जब कांस्टेंट वेलोसिटी इस साइड जा रहा है, अब यहाँ से बम्ब को छोड़े, यहाँ से बम्ब को छोड़े तो बम्ब यहाँ जाएगा कि यहाँ जाएगा, ये अपने दिमाग लगाइए भाई। पीछे जाता है, पीछे जाता है ना, पीछे जाता है ना बम, आगे थोड़ी कभी गिरता है और ना नीचे गिरता है, इस साइड जाता है और ये इस साइड निकल जाएगी, ठीक है, जो ये है वो इस साइड निकल जाएगी और बम इस साइड निकल जाएगा। तो आप देख सकते हैं बिहाइंड, बी ऑप्शन करेक्ट है, B option is correct, fall to earth behind the aeroplane, aeroplane के पीछे की ओर जाएगा बम, ठीक है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में पहुंचिए आप। अब देखिए क्या दिया है, if initial velocity of projectile motion is double, मतलब सर इसको यू को यदि डबल कर दिया जाए, ठीक है, तो angle of projection same, then maximum height. अच्छा हाइट, हाइट कैसे डिपेंड करती है आप समझिएगा। Height, height equal to U square sine square theta upon two G. भाई ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है सर, ये sine square theta angle of projection same दे दिया था, कांस्टेंट कर दिए। जी हमेशा कांस्टेंट होता है, U square, H directly proportional U square. अब यू स्क्वायर को डबल कर रहा है, डबल करेगा तो सर फोर टाइम्स, तो फोर टाइम्स क्या होगा, फोर टाइम्स क्वार्ट्ज बढ़ जाएगा, क्वार्ट्ज चार गुना, चार गुना बढ़ जाएगा, चार गुना बढ़ जाएगा, चार गुना। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, क्वार्ट्ज हो जाएगा, ठीक है, समझ गए ना। फिर से वही रेशियो वाला है, जो सेम था उसे, जो सेम था उसे सेम करना है, बाकी उनको बचा के रखना है। ये लिफ्ट कांस्टेंट कॉन्सेप्ट, और इसको मान लीजिए very very most question, very very most, जितना मोस्ट लगाना है, मैं जितना भी इस कॉन्सेप्ट को पढ़ाऊँगा आप ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है, अब समझिएगा, थोड़ा सा पहले इसका कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे फिर इस क्वेश्चन की कोशिश करेंगे। मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, आपके दिल दिमाग में इसका कॉन्सेप्ट कभी नहीं भूलेगा, आपको प्रैक्टिकली समझा दूंगा बिना स्क्रीन के। तो चलिए आ जाइए थोड़ा सा स्क्रीन में। कैसे आप खुद इमेजिन करिएगा, ये लिफ्ट है, ठीक है, ये लिफ्ट है, ठीक है, और यहाँ पे आप बैठे हुए हैं, लिफ्ट है, यहाँ पे आप बैठे हुए हैं, ठीक है, आप ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। जब ऊपर आप जाएंगे, ऊपर आप जाएंगे तो इमेजिन करिए आप ऊपर जा रहे हैं लिफ्ट से, ठीक है। जब ऊपर आप लिफ्ट से जाएंगे तो ऊपर जब आप लिफ्ट से जाते हैं तो आपका वेट, आपका जो वेट है, जो आपका वेट है, आपका वेट है वो आपका जो रियल वेट है उससे ज़्यादा होगा, आपका जो रियल वेट है उससे ज़्यादा होगा, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि जब आप नीचे आएंगे लिफ्ट से, जब आप लिफ्ट से नीचे आएंगे तो आपका जो वेट होगा, आपका जो वेट होगा वो कम होगा। क्या होता है कि नहीं होता है कि नहीं? बस वही क्वेश्चन यहाँ पे बना। आपको क्या याद रखना है, जब आप ऊपर जाएंगे तो वेट क्या आपको ज़्यादा लगेगा रियल से, और जब नीचे जाएंगे तो वेट कम लगेगा। समझ पा रहे हैं? ठीक है, आपको समझ में आया, आशा कि आपको समझ में आया हो। तो आपको देखिए, a person standing in elevator, अरे इसका मतलब लिफ्ट ही होता है, लिफ्ट, ठीक है। In which, in which situated he find the weight less than actual weight. अच्छा, वह है जो बैठा है उसके अंदर, वो, वो पा रहा है कि उसका जो वेट है, उसका जो वेट है वो less than the actual weight, actual weight से लेस है। एक्चुअल वेट से लेस कब होगा? जब लिफ्ट, जब लिफ्ट नीचे आएगी, जब लिफ्ट नीचे आएगी, मतलब सर बी ऑप्शन में आप देख सकते हैं, बी ऑप्शन में अभी आपको कॉन्सेप्ट समझाया था ना, जब ऊपर जाती है तो जो रियल वेट होता है वो ज़्यादा होता है, रियल वेट से वेट आपका ज़्यादा लगेगा जब ऊपर जाएंगे, और जब नीचे आएंगे तो रियल वेट से आपका वेट कम लगेगा, ठीक है। तो लिफ्ट के दोबारा क्वेश्चन मत करिएगा, क्योंकि आर्मी टेक्निकल हर पेपर में ये क्वेश्चन फिजिक्स का आ ही आ जाता है, और ये प्रैक्टिकली चीज़ें हैं। ऊपर जाने में आपका वेट ज़्यादा लगेगा, नीचे आने में आपका वेट कम लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में क्या है, दो बॉडी हैं, आज प्रोजेक्टेड भी सेम वेलोसिटी, वेलोसिटी सेम है। If one is angle thirty degree other is इतना, then ratio of height, ratio of height. अच्छा, जब सेम वेलोसिटी दे तो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट है, जब सेम वेलोसिटी दे, सेम वेलोसिटी दे तो हाइट के जो रेशियो होते हैं वो होते हैं H one upon H two equal to sine square theta upon sine square theta.
ठीक है, मतलब ये H one upon H two equal to sine square एक थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री दी है, थर्टी डिग्री को सॉल्व करोगे तो सर वन अपॉन टू होता है तो वन अपॉन फोर आया अपॉन, सर फिर साठ डिग्री दिया है root three upon two, root three upon two होता है साठ, जब वहाँ पे रखोगे रूट थ्री अपॉन टू का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा sir three upon four, three upon three upon four, three upon four ऊपर जाएगा फोर ऊपर जाएगा और मल्टीप्लाई तो four upon twelve, four upon, अरे थोड़ा सा थोड़ा सॉरी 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 सर, इससे ये कटा, चार से चार कटेगा तो सर थ्री अनुपात one, three ratio one, three ratio one किस ऑप्शन में है, थ्री रेशियो वन। समझ में आ गया। जब वेलोसिटी कांस्टेंट दे और हाइट का रेशियो पूछे और दो एंगल दिए हुए हैं तो sir H one upon H two equal to sine square theta upon sine square theta, अलग अलग वैल्यू रख के उसको सॉल्व करिए, जितना आएगा सर यहाँ पे तो ए ऑप्शन डायरेक्ट आ गया और आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यदि आप अच्छी प्रैक्टिस करें हैं तो। Next concept, when, when one newton force act on one K G body that is able to move freely the body receive, body receive. अच्छा एक न्यूटन है, ठीक है, एक न्यूटन का बल एक्ट हो रहा है एक के जी में, एक न्यूटन का बल एम ए, ठीक है, एक न्यूटन का बल, एक न्यूटन का बल एक के जी में हो रहा है, ठीक ना, और एक के जी में हो रहा है, then body receive, body receive, body क्या रिसीव करेगी, बॉडी क्या रिसीव करेगी सर, एक न्यूटन का बल और एक मास, तो सर एक एक्सेलरेशन भी करेगी। तो बी ऑप्शन बिल्कुल आपका करेक्ट ऑप्शन है। बिल्कुल आज का हमारा ये प्रैक्टिस सेशन नंबर नौ रहा और हमें लगा, हमें आशा है कि आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे। और यदि आपको लग रहा है कि इसी तरह के क्वेश्चन airforcenavyNda में आते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी तरह आपके लिए मेहनत करते रहेंगे, आपके लिए क्वेश्चन लाते रहेंगे और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लाते हैं। आज हम गारंटी देते हैं कि यदि आप इतने क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपको अलग से कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। पूरे क्वेश्चन, पूरे कंसेप्ट हम आपको रिपीट करा देते हैं और हम आशा देते हैं कि आप यदि दो तीन महीने पूरे सेट हमारे लगा लिए, जितने सेट दिए जाएंगे, तो आशा देते हैं कि आपको फिजिक्स में पंद्रह प्लस एज इट इज हम आपको जिस दिन पेपर होगा एज इट इज आपको हम दिखा देंगे कि इस क्वेश्चन को इस प्लेलिस्ट में यहाँ पे ये देख लो लिखा हुआ है, ठीक है। ऑप्शन तक चेंज नहीं होने देंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बिल्कुल दोस्तों पे शेयर करें। जय हिंद, जय हिंद। और अपना सपोर्ट बनाए रखें, बहुत ही अच्छा सपोर्ट बनाते हैं आप। और, और मेहनत करिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।